बच्चों ध्यान से समझना इस चीज को जो मैं बोलने वाला हूं, ये बहुत इंपॉर्टेंट एंड सीरियस मैटर है। कई बार हम सबके साथ क्या होता है, हम अपना Self Esteem या self confidence या आत्मविश्वास वो हम अपने ऊपर नहीं ला पाते। हमें बहुत से लोग बहुत सी अच्छी बातें बोलते हैं, मोटिवेट करते हैं, लेकिन हम अपना आत्मविश्वास खो देते हैं। हम बार-बार मुश्किल सिचुएशन आने पे घबरा जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में हमें क्या करना चाहिए और ये क्यों होता है, ये मैं आपको थोड़ा सा बताता हूं। अभी अभी सभी स्टूडेंट्स एक बार कमर सीधी करके आंखें बंद करके बैठेंगे। एक बार कमर सीधी करेंगे, आंखें बंद करके बैठेंगे। ध्यान से मेरी बातें सुनेंगे, सिर्फ कमर सीधी करके आंखें बंद करके बैठेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं। एक लंबी सांस लेंगे, रिलैक्स करेंगे, पांच बार लंबी लंबी सांसें लेंगे, रिलैक्स करेंगे, लेकिन आंखें बंद रखेंगे। रिलैक्स, बिल्कुल आराम से लेनी है, लंबी लेनी है लेकिन आराम से। रिलैक्स पांच बार। ओके, आंखें बंद रखेंगे सभी। इमेजिन करें आप अपने आप को देख रहे हो। इमेजिन करें आप अपने घर में अपने शीशे के सामने खड़े हो। एक बड़ा सा शीशा है, उसके सामने आप खड़े हो और आप अपने आप को देख पा रहे हो। इमेजिन करें आप अपने घर में एक बड़े से शीशे के सामने खड़े हो। देखो आपके घर में शीशा कहाँ पे है, उस जगह को याद करो और इमेजिन करो आप वहां खड़े हो और एक शीशे के सामने अपने आप को देख रहे हो, शीशे में देख रहे हो। आंखें बंद रखेंगे। देखिए आपकी किस तरह की आपकी ड्रेस है, आपने क्या कपड़े पहने हैं, आपके चेहरे पे किस तरह की फीलिंग्स हैं, किस तरह के भाव हैं। आप कॉन्फिडेंट दिख रहे हैं, नर्वस दिख रहे हैं, आप देख भी पा रहे हो या नहीं देख पा रहे हो। आपकी तस्वीर आपको पूरी दिखाई दे रही है, आधी दिखाई दे रही है या धुंधली दिखाई दे रही है या दिखाई नहीं दे रही। ध्यान से देखें अपने आप को। आपके, आपने किस तरह के कपड़े पहने हैं, आपके बाल कैसे बने हुए हैं, आपने शूज किस कलर के डाले हुए हैं। ध्यान से देखने की कोशिश करें। धीरे से आंखें खोलेंगे सभी। Open your eyes, eyes open करें। Very good. Okay, let's pick some students. चलो आ, मैं रैंडमली पूछूंगा, वो बच्चे जवाब देंगे। कितने बच्चे हैं, ईमानदारी से बताना, कितने बच्चे हैं जिनको अपना चेहरा पूरा दिखाई दिया था, मतलब पूरा शरीर दिखाई दिया था, वो हाथ खड़ा करे ईमानदारी से।
Good, very good, very good. हाथ नीचे कर लें। कितने बच्चों को अपना शरीर आधा दिखाई दिया था, या तो ऊपर वाला हिस्सा या नीचे वाला हिस्सा? वो हाथ उठाएंगे जिनको आधा दिखाई दिया था। Okay, very good, very good. कोई इधर उधर नहीं देखेगा, सब आप मेरे स्क्रीन पे देखेंगे, सब सब स्क्रीन की तरफ ध्यान देंगे। मुझे देखना है किसका क्या था क्या नहीं था, आपको देखने की जरूरत नहीं है। कितने बच्चे हैं जिनको दिखाई ही नहीं दिया कुछ भी, जिनको कुछ दिखाई नहीं दिया? शाबाश, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, good good, very good students, very good. हाथ नीचे कर लें। कितने बच्चों को धुंधला दिखाई दिया? धुंधला, ओके, ब्लर था, ठीक है। कितने बच्चों को किसी और की शक्ल दिखाई दी, अपनी दिखाई नहीं दी? क्या कोई बच्चा है जिसको किसी और की शक्ल दिखाई दी, अपनी दिखाई नहीं दी शीशे में? Very good. अब ध्यान से समझेंगे सभी स्टूडेंट्स, मैं इतनी इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, लाइफ में आपको कोई नहीं बताने वाला। Self image, self image का मतलब है, जैसे हम कहते हैं ना यार मार्केट में मेरी इमेज है, स्कूल में मेरी एक अलग इमेज है, मैं ऐसा स्टूडेंट हूं, मैं वैसा स्टूडेंट हूं। हमारी दो तरह की इमेजेस होती हैं बेटा। एक इमेजेस जो दूसरों की नजरों में हमारी है, एक जो हमारी नजरों में हमारी है। ध्यान से सुनेंगे इस बात को, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। हम दो तरह से जाने जाते हैं, एक दुनिया हमें कैसा देखती है और हम अपने आप को कैसा देखते हैं। किसी की नजरों में मेरी इमेज है कि मैं एक आ, एक आदमी हूं, नॉर्मल इंसान हूं, मुझे कुछ नहीं आता जाता, मुझे मैं बेवकूफ हूं। किसी की नजरों में इमेज है कि मैं बहुत इंटेलिजेंट हूं। किसी की नजरों में मेरी इमेज है कि मैं एक आ, अभी जवान लड़का हूं, सिर्फ इससे ज्यादा कुछ नहीं। किसी की नजरों में है कि मैं एक टीचर बन चुका हूं। तो हर इंसान की नजरों में मेरी इमेज अलग है। मां बाप की नजरों में मेरी इमेज अलग है। हम हम दो भाई हैं तो मां बाप की नजरों में है कि ये शरारती है, ये शरीफ है। होता है ना घर में ऐसा कि ये हमारे घर में शैतान बच्चा है, ये हमारे घर में प्यारा बच्चा है। होता है ऐसा नो? क्लास में भी टीचर कहते हैं ना, हाँ वेरी गुड, क्लास में भी टीचर कहते हैं ना कि जी ये हमारी क्लास का इंटेलिजेंट बच्चा है, ये थोड़ा सा मेहनत कम करते हैं, ये शरारतें करते हैं, ये गुस्सा करता है, ये नहीं करता है, ये बच्चा खेलकूद में अच्छा है, ये खेलकूद में अच्छा नहीं है। ऐसे पता चलता है, बताते हैं लोग आपके बारे में, यस और नो?
अब देखिए ऐसा क्यों होता है? आप तो एक ही हो, वहीं पे आपके परिवार वाले, आपकी मम्मी कहती है जी मेरा बच्चा सबसे शरीफ है, वहीं पे पड़ोसी कहते हैं जी ये बच्चा सबसे शैतान है, वहीं पे आपके स्कूल में कहते हैं जी ये बच्चा बहुत मस्ती करता है, और आपके रिश्तेदार मामा मामी ये कहते हैं कि जी ये बच्चा बिल्कुल शरारत नहीं करता है, तो चुपचाप बैठा रहता है हमारे पास आने के बाद। हुआ है ना आपके साथ? आपके बारे में कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, यस और नो? अब ऐसे टाइम पे क्या प्रॉब्लम क्या आती है? एक होती है self image, एक होती है others image. Topic, next topic पे हम इसी से स्टार्ट करेंगे। self image का मतलब है कि मैं अपने आप को कैसे देख रहा हूं, मैं अपने बारे में क्या जानता हूं, मेरा दिमाग मेरे बारे में क्या मानता है, क्या मैं सुंदर दिखता हूं, मैं धुंधला हूं, मतलब मुझे अपनी तस्वीर साफ दिखाई नहीं देती। मैं तस्वीर के अंदर जिन बच्चों को दिखाई दिया था अपने आप को, मैं स्माइल कर रहा हूं, मतलब खुश हूं अंदर से, या मैं खुश नहीं हूं, मैं दिखाई ही नहीं दे रहा, मतलब मेरे दिमाग को पता ही नहीं है कि अंदर से हो क्या रहा है, उसके अंदर खुद की कोई इमेज नहीं है। जो बच्चे, जिन बच्चों को ध्यान से सुनेंगे, आप सभी को पता है मैं क्या बात बोल रहा हूं, जिन बच्चों को किसी और का चेहरा दिखाई दिया था, नंबर वन, आखिरी से स्टार्ट करेंगे, वो बच्चों के दिमाग में किसी और की पर्सनैलिटी, व्यक्तित्व बहुत ज्यादा मायने रखता है, वो किसी और से प्रभावित है। जिन बच्चों को अपना शरीर धुंधला दिखाई दिया था, मतलब वो क्लियर नहीं है, अपने खुद को क्या जस्टिफाई करें, आपकी आइडेंटिटी, आपकी पहचान अंदर से कैसी है, उसके बारे में वो क्लियर नहीं है। जिन बच्चों को आधा शरीर दिखाई देता है, it means वो हाफ कॉन्फिडेंट है, वो अपने आप के पूरा विश्वास नहीं है उन बच्चों को। जिन बच्चों को पूरा शरीर दिखाई देता है, it means वो उन बच्चों को अपने बारे में पता है कि मैं क्या कर सकता हूं, क्या नहीं कर सकता हूं। और जिन बच्चों को अपना शरीर भी दिखाई दिया लेकिन धुंधला दिखाई दिया या उदास दिखाई दिया, अच्छा नहीं लग रहा था, कपड़े अच्छे नहीं पहने हुए थे, ऑलराइट, तो कहीं ना कहीं उन बच्चों को और ज्यादा काउंसलिंग की जरूरत है, अपने आप को जानने की जरूरत है। तो नेक्स्ट क्लास में याद रखिएगा, आप सभी से मैं पूछूंगा कि नेक्स्ट क्लास में हम किसके बारे में बात करने वाले हैं? सेल्फ, सेल्फ इमे-, self image, किसके बारे? Self image, okay. तो आज के लिए इतना ही, thank you so much.